हेलो एवरीबॉडी, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है John Rawls theory of justice. John Rawl के द्वारा लिखी गई अ theory of justice 1971 में पब्लिश की गई थी। इसमें जॉन रॉल ने एथिकल वैल्यूज़ और पॉलिटिकल फिलॉसफी के ऊपर काम किया था। इस किताब में जॉन रॉल के द्वारा कोशिश की गई थी कि जो यूटिलिटेरियन theory of justice है, जो कि एक मॉरल थ्योरी है, उसका एक ऑल्टरनेटिव प्रदान किया जा सके। इसके साथ ही साथ इस बुक में डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस के ऊपर मेजर चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स को बताया गया था। इस किताब में जॉन रॉल्स के द्वारा ये बात बताई गई थी कि उनके जो theory of justice है वो स्ट्रिक्टली पॉलिटिकल जस्टिस के ऊपर ही निर्धारित है। यहाँ पर सिर्फ पॉलिटिकल जस्टिस के बारे में बात की गई है और जो दूसरे फॉर्म्स होते हैं जस्टिस के और डिसिप्लिन्स के, इसके बारे में यहाँ पर बात नहीं की गई है। What is John Rawls theory of justice? इस किताब में जॉन रॉल्स के द्वारा ये आर्ग्यूमेंट पेश किया गया था कि किस तरह से लिबर्टी और इक्वालिटी एक अच्छी सोसाइटी को इस्टेब्लिश करने में मदद करती है और किस तरह से लिबर्टी और इक्वालिटी का सीधा संबंध होता है एक अच्छी ऑर्डरली सोसाइटी के साथ। इस आर्ग्यूमेंट का इंस्पिरेशन लिया गया था डेविड ह्यूम से। इसके साथ ही साथ जॉन रॉल्स का ये भी कॉन्सेप्ट था कि जस्टिस फेयरनेस है, जिसका मतलब ये है कि हर एक व्यक्ति को फेयरनेस के साथ में ट्रीट किया जाना चाहिए, हर किसी को इक्वल बेसिक लिबर्टीज़ प्रदान की जानी चाहिए, सभी सिमिलर इंडिविजुअल्स को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रदान की जानी चाहिए और जो सोसाइटी के ऐसे मेंबर्स हैं जिनके पास में एडवांटेज नहीं है या फिर ऐसे मेंबर्स जो कि सफ़र कर रहे हैं, ऐसे मेंबर्स को जितने ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा बेनिफिट्स देने की कोशिश की जानी चाहिए। रॉल्स का ये कहना था कि अगर इस थ्योरी को फॉलो किया जाता है तो एक अच्छी सोसाइटी को इस्टेब्लिश किया जा सकेगा और सोसाइटी में जस्टिस कायम रह पाएगा। रॉल्स का ये भी कहना था कि मॉडर्न डे में सोसाइटी को कुछ इस तरह से कंस्ट्रक्ट किया जाना चाहिए कि जो लोग हैं उन्हें मैक्सिमम लिबर्टी मिल सके, पर साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि हम जब इंडिविजुअल को लिबर्टी देते हैं तो उसकी लिबर्टी सोसाइटी की लिबर्टी को हार्म ना करे। साथ ही साथ रॉल्स का ये भी कहना था कि कुछ इनइक्वालिटीज़ ऐसी होती हैं जो कि सोसाइटी में अलाउ की जानी चाहिए। अगर कुछ इनइक्वालिटीज़ को सोसाइटी में ना रखने की वजह से अच्छे से ज़्यादा बुरा होता है तो ऐसी इनइक्वालिटीज़ अच्छी हैं। इसका एक अच्छा एग्जाम्पल ये हो सकता है कि अगर जो ऐसा वर्ग है जो कि पिछड़ा हुआ है या फिर जो गरीब वर्ग है जो कि आगे नहीं आ पा रहा है, तो ऐसे समय पर इनइक्वालिटी करना सही होगा। ऐसे वर्ग को बाकी वर्ग से ज़्यादा आगे बढ़ाया जाए, उन्हें ज़्यादा बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएं और साथ ही साथ वो हर एक कोशिश की जाए जिससे उन्हें आगे लाया जा सके।
अगर सोसाइटी में अच्छी इनइक्वालिटीज़ होंगी तो यहाँ पर जो लेस फॉर्चुनेट मेंबर्स हैं सोसाइटी के, उन्हें अकेले ही सफ़र नहीं करना होगा और ऐसे लोगों के लिए भी पावर को ऑक्यूपाई करना आसान हो जाएगा। अगर हम John Rawls की थ्योरी को एक नटशेल में देखें तो हम ये कह सकते हैं कि इंडिविजुअल्स को ज़्यादा से ज़्यादा लिबर्टी प्रोवाइड की जाए, लिबर्टी के साथ साथ उन्हें इक्वालिटी भी प्रोवाइड की जाए, पर यहाँ पर लिबर्टी सिर्फ उतने ही एक्सटेंट तक प्रोवाइड की जाए कि सोसाइटी को इससे कोई नुकसान ना हो। और साथ ही साथ John Rawls का ये भी कहना था कि जो भी पिछड़ा वर्ग है उसे आगे बढ़ाया जाए और उनके लिए कुछ इनइक्वालिटीज़ को बनाया जाए, उन्हें कुछ एडवांसमेंट दिया जाए, उनकी मदद की जाए, उन्हें एक्स्ट्रा बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएं, जिससे पिछड़ा वर्ग भी आगे आ सके। Criticism faced by John Rawls theory of justice. John Rawls की theory of justice के रिलीज़ के बाद उन्हें काफ़ी हद तक क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा फिलोसॉफर्स से भी और बुक रिव्यूअर्स से भी। ऐसे कितने ही फिलोसॉफर्स जो कि एडवोकेट करते हैं थ्योरी ऑफ स्ट्रिक्ट इक्वालिटी को, उनके द्वारा बुक को क्रिटिसाइज़ किया गया ये कहकर कि जो कुछ इनइक्वालिटीज़ हैं जो कि John Rawls की थ्योरी के द्वारा परमिट की गई हैं, ये इनइक्वालिटीज़ एक्सेप्टेबल नहीं हैं। उनका ये भी कहना था कि अगर कुछ इनइक्वालिटीज़ को फॉलो किया जाएगा तो जो सोसाइटी का बैलेंस है वो ख़राब हो जाएगा। John Rawls के द्वारा यूटिलिटेरियनिज्म की थ्योरी को इस्तेमाल किया गया था अपनी थ्योरी से कंपेयर करने के लिए। फिलोसॉफर्स के द्वारा इस बात को क्रिटिसाइज़ किया गया कि जो बुक है वो पोर्ट्रे नहीं कर पा रही है मैक्सिमम यूटिलिटी को।